नमश्कार सुआगत हथ सभी का जेगे मीदिया पे मैं ही आने जाब के साथ अब आप सब आसानी से दो डिग्रीज एक ही टाइम पे ले पाएंगे और दो डिग्रीज लेने के लिए जहां पहले आपको एक डिग्री कम्प्लीट करके उसके बाद पूरा वो टाइम पीरेट कवर करके दूसरी डिग्री के लिए अपलाय करना पड़ता था तो अब इतने साल जो है वो इन चीजों के लिए नहीं लगेंगे और आसामी से आप एक ही टाइम पे दो अलग-अलग सब्जेक्स में इवन दो अलग-अलग उनिवर्स्टी से भी डिग्री ले पाएंगे वो भी फिजिकल मोड में UGC ने इसके चलते अप्रूबल जो है वो दे दिया है और इसके चलते हैं यह मेंशन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है जैसे ही National Education Policy को रोल आउट किया गया था तभी है मेंशन कर दिया गया था कि UGC इस decision के regarding भी कुछ कर सकती है तो में 2020 के टाइम के आसपा सी इन्फोमेशन जो है वो सामने आ गए थी और इस प्रेपोजल के रहे अप्रूबल जो है वो दे दिया गया था और अब फाइनली ये information सामने आ गई है कि जहां पहले प्रेपोजल रखा गया था प्रेपोजल के रहे प्रूबल दिया गया था वहीं अब इसके चलते finalization जो है वो कर ली गई है इस proposal को properly allow करके अब information जो है वो सामने आ गई है और इसके चलते पूरे procedure के चलते UGC guidelines जो है वो जारी करेगी पर अभी तक जितनी भी information सामने आई है तो उसके चलते आपको बता दूँ कि आप दो full time degree program physical mode में एक साथ कर पाएंगे और साथी साथ अगर आप undergraduate course कर रहे हैं diploma कर रहे हैं तो हर एक course में applicable रहेगी नई guidelines यह इसलिए जारी की गई है क्योंकि कहीना कहीन इस समय जितनी भी skill की requirement है या कोई भी student है या कोई भी student है वो पढ़ाई करना चाता है अलग अग सब्जेक्स में जैसे कि आपको एक particular का update जो है वो इसी के regarding सामने आया है और साथी साथ पता दें कि इसके चलते अभी तक जो information आई है सामने कि flexibility रहेगी कि आप एक course जो है वो online mode पे ले रहे हैं distance learning में ले रहे हैं और एक course जो है physical classes जैसे regular attend करते हैं वैसे ले रहे हैं अब कुछ universities ऐसी हैं जो on campus learning offer कर रहे हैं जैसे कि आपको पता दें कि online programs जितने भी हैं वो भी offer कर रहे हैं और regulation जो है online education को लेके उतको भी कुछ universities ने modify किया है जिसके चलते कुछ information जो है वो जल ही सामने आ जाएगी तो काफी ऐस institute हैं पूरे देश भर में जो इस समय इस चीज को लेकर काम कर रहे है चेकी मीडिया की कोशिश रहेगी कि सबसे पहले आप तक वो information भी पहुंचाएं तो चलिए फिलहाल का बड़ा अपडेट यही ऐस और अपडेट्स लेके फिर्म लागात करूंगे अभी कहले दीजिए इजाज़त नमस्कार